हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में हम डिस्कस करेंगे new pattern banking questions. और जैसा कि आप जानते हैं कि सभी banking exams के नोटिफिकेशन आने वाले हैं। SBI PO का नोटिफिकेशन आएगा पहले मार्च के एंड में या अप्रैल के फर्स्ट वीक में, और उसके बाद फिर SBI clerk है, फिर IBPSPO और clerk के एग्जाम्स होंगे। तो इन सारे नोटिफिकेशंस को देखते हुए मैंने ये सीरीज स्टार्ट की है। इसमें मैं लेटेस्ट पैटर्न के banking questions, English questions को मैं डिस्कस करता हूँ और इसमें सही अप्रोच क्या होनी चाहिए ये मैं बताता हूँ आपको, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो हैं वो English section में उनका या तो सेक्शनल कट ऑफ नहीं निकल पाता है या ओवरऑल कट ऑफ नहीं निकल पाता है और सही स्कोर, अच्छा स्कोर वो नहीं कर पाते हैं। उसका रीज़न ये है कि उनकी अप्रोच सही नहीं रहती है, वो इंग्लिश क्वेश्चन को गलत तरीके से सॉल्व करते हैं। तो इन क्वेश्चंस की मदद से, इन लेटेस्ट पैटर्न क्वेश्चंस की मदद से यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि सही अप्रोच आपकी क्या होनी चाहिए जिससे कि आपको सक्सेस मिले banking एग्जाम में और आपका सिलेक्शन हो। तो चलिए देखते हैं इन रियल क्वेश्चंस को। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप मेरे फ्री ब्लॉग्स भी जरूर पढ़ें examinee.in पर। और यदि आप प्रोफेशनल गाइडेंस लेना चाहते हैं English section में तो आप मेरे ई कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। इसके नए बैचेस मैंने अभी स्टार्ट किए हैं और इसमें एडमिशन अभी ओपन है। इसके लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहां से इन ई कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं। और कंप्लीट English section इसमें आपका कवर होता है, Pre, Mains और GDPI का, और एक साल की वैलिडिटी इसमें आपको दी जाती है। और कितने भी एग्जाम्स आप एक साल में दें, सारे एग्जाम्स का सिलेबस इसमें कवर होता है। तो इस तरीके से आपको डायरेक्शंस मिलेंगे और डायरेक्शंस के बाद आपको क्वेश्चंस को करना है। तो इन रियल क्वेश्चंस को की मदद से मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि कैसे इनको करना है। अब देखिए, इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। The ministry of new and renewable energy should consider its move to introduce a on solar tariff. देखिए टैरिफ क्या होता है? टैरिफ एक रेट्स होते हैं। जैसे मोबाइल का आप रिचार्ज कराते हैं तो उसके टैरिफ प्लान्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है ऑन सोलर टैरिफ्स, मतलब सोलर टैरिफ के ऊपर, सोलर टैरिफ के ऊपर हम क्या लगा सकते हैं? सोलर टैरिफ के ऊपर हम मैनेजमेंट तो लगा नहीं सकते या प्लेटफॉर्म लगा नहीं सकते। सोलर टैरिफ के ऊपर हम कैप लगा सकते हैं या अपर लिमिट लगा सकते हैं, ठीक है। कि अपर लिमिट का मतलब है कि हम 15% से ज़्यादा टैरिफ नहीं रखेंगे या 20% से ज़्यादा टैरिफ नहीं रखेंगे। ये होती है अपर लिमिट या कैप। यानी कैप और अपर लिमिट दोनों एक ही चीज़ के नाम है। यानी यहाँ पर कैप भी आ सकता है और अपर लिमिट भी आ सकता है, ठीक है। तो बी और डी यहाँ पर आपके ऑप्शंस होंगे और सेकंड आपका सही आंसर होगा।
अब देखिए मैंने इस क्वेश्चन को कैसे किया। मैंने इस क्वेश्चन को मैंने यहाँ पर एक कीवर्ड देखा। आपको कीवर्ड को पिक करना होता है और कीवर्ड के अकॉर्डिंग आपको आंसर देना होता है। यहाँ पर मैंने आपको बताया कि ऑन है तो ऑन के अकॉर्डिंग क्या आ सकता है इसमें, सोलर टैरिफ मैंने बताया, यानी ये यहाँ पर आपका कीवर्ड है और उस कीवर्ड के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर आंसर मैंने निकाल के बताया। अब गलत अप्रोच क्या है? गलत अप्रोच ये है कि आप इस पूरे सेंटेंस को पढ़ें, इसका मतलब निकालें, सारे वर्ड मीनिंग्स को देखें, ये गलत अप्रोच है। एग्जामिनर चाहता है कि इंग्लिश की आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो, इंग्लिश किस तरीके से काम करती है, उसके अप्लाइड एस्पेक्ट्स को देखना है आपको, इंग्लिश लैंग्वेज के अप्लाइड एस्पेक्ट्स को देखना है। और सभी banking exams में इंग्लिश लैंग्वेज के अप्लाइड एस्पेक्ट्स ही आपसे पूछे जाते हैं। आपसे ये नहीं पूछा जाता कि नाउन कितने प्रकार की होती है या प्रोनाउन कितने प्रकार के होते हैं। थ्योरेटिकल आपसे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, आपसे एप्लीकेशन पूछा जाएगा, english section का, इंग्लिश लैंग्वेज का एप्लीकेशन क्या है। और सारे इंग्लिश के क्वेश्चंस को आपसे लॉजिकल रीजनिंग के बेस पर ही सॉल्व करवाया जाएगा। यदि इंग्लिश क्वेश्चन को आप लॉजिकल रीजनिंग के साथ सॉल्व कर सकते हैं तो आप banking exams में सफल हो सकते हैं। इस चीज़ को यदि आपने समझ लिया तो आप banking exams में सफल हो सकते हैं। ठीक है, तो ये है सही अप्रोच। अब देखिए दूसरा क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। It is clear that the regulator is trying to infuse liquidity in bond market but borrowers be given the option. Be given the option यहां पर एक कीवर्ड है। बी गिवन के साथ क्या वर्ड जुड़ सकता है? बी गिवन the option मतलब उनको ऑप्शन को देने की यहां पर बात हो रही है। तो बी गिवन के साथ क्योंकि यहां पर थर्ड फॉर्म लगा है, क्या आप इसमें लाइकली लगा सकते हैं? लाइकली तो is M R के बाद आता है। He is likely, they are likely, it is likely, मतलब ये संभावित है। हार्डली भी वैसे ही आता है, हार्डली प्रेजेंट सिंपल टेंस में आता है। He hardly goes to temple, इस तरीके से। ठीक है, यानी हार्डली और लाइकली यहां पर नहीं आ सकते। अब यहां पर आप मस्ट लगाइए तो मस्ट के साथ ये जुड़ जाएगा, मस्ट बी गिवन मतलब ऑप्शन दिया जाना चाहिए, मस्ट बी गिवन ऑप्शन मतलब ऑप्शन दिया जाना चाहिए। तो यहां पर मस्ट एक आ सकता है और मस्ट का जो इक्विवेलेंट है वो है ऑट टू, यानी यहां पर आपका आंसर होगा ए और सी, यानी 4 आपका आंसर होगा। अब देखिए कितने कम टाइम में मैंने इसका सही आंसर आपको निकाल के बताया है और ये सही अप्रोच है। मैंने पूरा सेंटेंस नहीं पढ़ा, मैंने इसका मीनिंग निकालने की कोशिश भी नहीं की, मैंने केवल कीवर्ड को देखा और कीवर्ड के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर फिलर को भरा और उसके अकॉर्डिंग सही आंसर निकाला। तो ये है सही अप्रोच। इस तरीके से इंग्लिश क्वेश्चंस को आपको करना है। ये आपके सामने जो क्वेश्चंस हैं ये रियल banking questions हैं, एग्जाम में ये पूछे गए हैं। अब इसको हम देखते हैं। देखिए, India has made much progress in improving its, किसकी बात हो रही है, किस चीज को इंप्रूव किया है इंडिया ने? On the United Nation Human Development Index. Index ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है उस पर इंप्रूवमेंट की बात कर रहे हैं। जब इंडेक्स पर हम किसी चीज़ को इंप्रूव करते हैं तो क्या चीज़ होती है वो या तो स्कोर हो सकता है और या वो ग्रेड हो सकता है। ठीक है, स्कोर और ग्रेड इक्विवेलेंट है ये, तो इसलिए यहां पर आपका आंसर होगा BC, यानी आपका आंसर होगा थर्ड। देखिए कितना लंबा सेंटेंस है और कितनी जल्दी इसका आंसर मैंने बताया और लॉजिकल रीजनिंग के बेस पर आपका आंसर, आपको मैंने इसका आंसर बताया। ठीक है कि United Nation human development index है और इंडेक्स पर हम किस चीज को इंप्रूव करते हैं, हम रैंक को इंप्रूव करते हैं इंडेक्स पर। ठीक है, तो इंप्रूविंग यहां पर एक कीवर्ड मैंने देखा और एक मैंने ये देखा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, और इसके अकॉर्डिंग इसका आंसर आपको बताया। तो this is the right approach. इस तरीके से आपको इंग्लिश क्वेश्चंस को करना है, क्योंकि रियल एग्जाम में टाइम मैनेजमेंट जो है वो time management is a very crucial thing, और टाइम मैनेजमेंट को यदि आप इंप्लीमेंट नहीं करते हैं तो आप सेक्शनल और ओवरऑल कट ऑफ नहीं निकाल पाएंगे, बहुत कम क्वेश्चंस आप कर पाएंगे। टाइम मैनेजमेंट को आपको डेफिनेटली आपको अप्लाई करना है। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम देखते हैं, the government and its agencies must identify and overcome the socio cultural barrier and taboos that. देखिए बैरियर क्या करते हैं, बैरियर आपको रोकते हैं, बैरियर और टैबूज आपकी तरक्की को रोकते हैं, ये कीवर्ड्स हैं। ठीक है, बैरियर एंड टैबूज that यहां पर एक कीवर्ड है प्रोग्रेस। वो प्रोग्रेस को क्या करते हैं बैरियर्स और टैबूज, वो उसको रोकते हैं। तो रोकने का इक्विवेलेंट वर्ड यहां आपको चाहिए, रोकने का इक्विवेलेंट वर्ड है हैम्पर, और हैम्पर का इक्विवेलेंट है हिंडर, यानी यहां पर आपका आंसर होगा CD, आपका आंसर होगा थर्ड। मुश्किल से 3 या 4 सेकंड लिए मैंने मैक्सिमम, और इसका सही आंसर मैंने बताया कीवर्ड के बेस पर। मैंने ये पूरा सेंटेंस नहीं पढ़ा, इसका मीनिंग नहीं बताया और सही आंसर मैंने बता दिया। तो ये है आपकी सही अप्रोच। ठीक है, हालांकि कुछ स्टूडेंट्स को ये लग सकता है कि मैं गलत बता रहा हूं आपको, लेकिन मैं सही अप्रोच आपको बता रहा हूं और यही अप्रोच आपको सफलता दिला सकती है किसी भी banking exams में, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। देखिए यहां पर हम देखते हैं और आपके सामने ये क्वेश्चन है, ये रियल क्वेश्चंस हैं। चेंजिंग सच एटीट्यूड is, मतलब एटीट्यूड को चेंज करना क्या है, एटीट्यूड को चेंज करना क्या है, वो या तो नेसेसरी हो सकता है और नेसेसरी है तो वो कंपलसरी भी हो सकता है। यानी आपका आंसर होगा यहां पर BD, आपका आंसर होगा फर्स्ट। कितना टाइम लगा इसमें, 2 सेकंड लगे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। अब स्टूडेंट क्या करेगा, एक जो नॉर्मल स्टूडेंट है वो सस्टेन्ड इंप्रूवमेंट ऑन HDI इसका मतलब निकालने की कोशिश करेगा, गैप का मतलब निकालने की कोशिश करेगा, किस बारे में बात हो रही है इसका मतलब निकालने की कोशिश करेगा, जो कि एक्सपेक्टेड नहीं है, जो कि रिक्वायर्ड नहीं है। आपको केवल आंसर लगाना है, आंसर निकालना है और इस क्वेश्चन में सही आंसर क्या हो सकता है उसको आप इस तरीके से आप निकाल सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं। It was, देखिए ये अलग तरीके के क्वेश्चन है, इसमें क्या करना है, इस क्वेश्चन में एक सेंटेंस दिया है, 5 पार्ट में डिवाइड है, लास्ट पार्ट जो बोल्ड है वो ऑलरेडी करेक्ट है, ठीक है। इस पार्ट के अलावा आप कितने पार्ट बचे, 4 पार्ट बचे, 4 पार्ट में से 3 पार्ट इनकरेक्ट है और एक पार्ट करेक्ट है। यानी क्या मतलब हुआ इसका, इसका मतलब ये हुआ कि इस करेक्ट पार्ट के अलावा आपको एक करेक्ट पार्ट और देखना है, 4 में से एक। चार सेंटेंस फ्रैक्शन दिए हैं, उन 4 में से कोई भी एक करेक्ट पार्ट देखना है, वही आपका आंसर होगा और उसके अकॉर्डिंग ही यहां पर से आपका आंसर बनेगा। It was alleged, मतलब ये आरोप लगाया गया था, that when sanctioning large scale loans to corporates they were working in collision with a loan arranger firm and had avoided certain guideline for। देखिए यहां पर थोड़ा सा ग्रामर आपको अप्लाई करके मैं बताऊंगा आपको। देखिए उनके ऊपर आरोप लगाया गया था कि when sanctioning, जब वो सैंक्शन करते थे, तो यहां पर व्हेन नहीं आएगा, यहां पर आएगा वाइल। क्यों आएगा? क्योंकि व्हेन हम पर्टिकुलर टाइम के लिए लगाते हैं। When do you come back, I come back at 8 PM। When हम लगाते हैं पर्टिकुलर टाइम के लिए, वाइल हम लगाते हैं over the period of time के लिए। तो जब वो लोन सैंक्शन करते थे तो लोन सैंक्शन करने की प्रोसेस की इसमें बात हो रही है, वो प्रोसेस जो है वो एक पर्टिकुलर पॉइंट नहीं हो सकता, वो एक ड्यूरेशन ही होगा लॉन्ग, ठीक है। लोन सैंक्शन करने का जो ड्यूरेशन था या लॉन्ग प्रोसेस था उसकी इसमें बात हो रही है। तो यहां पर व्हेन ना आते हुए यहां पर हम लगाएंगे while. It was alleged that while sanctioning large scale loans to corporate they were working in collision नहीं होगा। कॉलिजन का मतलब होता है दो चीजों का टकराना। यहां पर जो सही वर्ड होगा वो होगा कॉल्यूजन, CO मतलब आई की जगह यू आएगा, उसका मतलब होता है एग्रीमेंट। तो ये गलत हो गया। यहां पर आपका हो जाएगा अवॉइडेड सर्टेन। देखिए सर्टेन जो है ये अपने साथ प्लूरल नाउन लेता है, certain people, certain books, certain guidelines होगा यहां पर, यानी इसमें आपका सेकंड पार्ट सही है। It was alleged that while sanctioning large scale loans to corporate they were working in collusion होगा यहां पर, और यहां पर होगा गाइडलाइंस, यानी सेकंड पार्ट इसमें आपका सही है, सेकंड इसमें आपका आंसर होगा। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को करना है आपको, लेकिन इन क्वेश्चंस को भी आप 20 सेकंड में कर सकते हैं, 4 या 5 सेकंड में तो नहीं, लेकिन 20 सेकंड में तो आप आराम से कर ही सकते हैं। अब देखिए इसको देखते हैं, when with redemption pressure continuing to effect नहीं होगा, क्योंकि टू के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। इफेक्ट एक नाउन फॉर्म है, वर्ब फॉर्म होता है अफेक्ट, तो ये गलत हो गया।
The industry it seems that fund houses are के बाद हम टर्न नहीं लगाएंगे। Fund houses are turning to products, fund houses present continuous tense की बात हो रही है तो टर्निंग होगा यहाँ पर, turning to products like capital product production fund to lure investors and to ensure they, यहाँ पर स्टेट गलत है, ये स्टेट नहीं होगा। प्रेजेंट सिंपल टेंस में दे के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे यहाँ पर, ये गलत है इसमें, यानी इसमें आपका थर्ड वाला पार्ट सही लग रहा है। With redemption pressure continuing to affect the industry it seems that fund houses are turning, ये नहीं है, to products like capital producing funds to lure investor and to ensure they, ये भी इसमें गलत है। इसमें आंसर है आपका थर्ड। ठीक है, ऐसे इन क्वेश्चंस को करना है। क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। The RBI has a lot of balancing to do among liquidity and inflation. दो चीज़ों की बात हो रही है इसमें, लिक्विडिटी एंड इन्फ्लेशन की। दो चीज़ों के लिए हम बिटवीन लगाते हैं, अमंग नहीं लगाते, तो यहाँ हो गया between liquidity and inflation as a CRR, but is additive. Additive क्या होता है? एडिटिव जैसे किसी चीज़ में एडिटिव हम जोड़ देते हैं तो उससे उसको आप प्रिजर्व कर सकते हैं, वो ख़राब नहीं होता है कोई भी चीज़। जैसे जूस है, जूस के अंदर आप एडिटिव जोड़ देते हैं, तो एडिटिव का मतलब एडिशन ही होता है एक्चुअली। और एडिटिव के बाद हम टू लगाते हैं, फॉर नहीं लगाते। ठीक है, तो यहाँ पर ये टू आएगा। यहाँ पर गिव the fact नहीं होता, गिव इन the fact होता है। गिव इन the fact मतलब कंसिडरिंग the fact, तो ये गलत हो गया। Due to domestic spending and rising global, यानी फोर्थ पार्ट इसमें गलत है। The RBI has a lot of balancing to do, between आएगा यहाँ पर, liquidity and inflation as a CRR cut is additive to आएगा यहाँ पर, गिवन the fact आएगा, यानी यहाँ पर 4 आपका सही है आंसर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। Over the next 7 to 8 years, वैसे ये पार्ट शुरू से ही, वैसे ये पार्ट देखने में सही लग रहा है, लेकिन हम पूरा सेंटेंस पढ़ेंगे। The brand staple food industry, industry के बाद आर नहीं आएगा, इंडस्ट्री is expected to के बाद शो आएगा। यहाँ पर एक्चुअली ये होना चाहिए branded staple foods. Staple food का मतलब होता है जो हम डेली खाते हैं, जो रूटीन में हम खाते हैं। जैसे वर्ल्ड का जो स्टेपल फूड है वो राइस है, मतलब 50% पॉपुलेशन राइस को खाती है। ठीक है, तो राइस स्टेपल फूड हुआ। The branded staple foods industry is expected to show, ये सारे पार्ट गलत हैं इसमें। ठीक है, इसमें फर्स्ट पार्ट सही है आपका, ये वाला जो पार्ट है ये इसमें सही है, फर्स्ट इसमें आपका आंसर होगा। 10 देखते हैं। It is reported that now for first time फॉर the first time होता है, तो ये गलत हो गया। China's banking regulation commission has called on banks to urgently offer special financing support, ये सपोर्ट होगा actually, support to the agriculture sector, to the face of नहीं होता, इन the face of होता है, इन the face of. ये चीज़ें देखिए कैसे कैसे मेरे को समझ में आ रही है कि इन the face of होता है। ये चीज़ें आती हैं रीडिंग से। जब आप रीडिंग करते हैं रेगुलर बेसिस पर तो वर्ड कॉम्बिनेशंस, वर्ड मीनिंग्स, किसके साथ कौन सा वर्ड आएगा, ये एक नेचुरल एप्टीट्यूड आपके अंदर क्रिएट हो जाता है। रीडिंग करना बहुत जरूरी है। तो इसमें आपका आंसर क्या होगा? It is reported that now for the first time China's banking regulation commission has called on bank. Second इसमें सही है, China's banking regulation commission has called on banks. इसमें होगा it is for the first time, तो ये गलत हो गया आपका। To urgently offer special financing, इसमें होगा सपोर्ट, इसमें होगा इन the face of, हाँ इसमें ये वाला सेकंड पार्ट सही है इसमें। तो ये है आपकी सही अप्रोच। इस तरीके से banking exams में इंग्लिश के क्वेश्चंस को करना है। और आप यदि English section में आप लैग कर रहे हैं, आपका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है English section की वजह से, तो आप मेरे ई कोर्सेज ज्वाइन करें। बहुत कम फीस है उसकी, ना के बराबर फीस है किसी भी ऑनलाइन और ऑफलाइन कोचिंग की अपेक्षा। एक साल की वैलिडिटी मैं देता हूँ, रियल कंटेंट मैं पढ़ाता हूँ, सारे रियल क्वेश्चंस लेता हूँ, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मैं सारे कवर करता हूँ, बहुत डिटेल में मैं ग्रामर की और सारी चीज़ों की वहाँ पर नॉलेज देता हूँ। तो उन कोर्सेज को यदि आप फॉलो करते हैं तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन हो सकता है, आपको सफलता मिल सकती है। यदि English section आपकी कमजोरी है, हालांकि मैं उसमें जो दूसरे सेक्शंस हैं उसके बारे में भी गाइड करता हूं, आपको बताता हूं मैथ्स और रीजनिंग आप कहां से पढ़ सकते हैं, कहां से आपको बेस्ट कंटेंट मिल सकता है, Current Affairs का मैं पूरा गाइड करता हूं आपको। और English section के सारे, English section तो खैर पूरा कोर्स ही है, पूरा वीडियो क्लास रहती है उसमें, सारी E-Books रहती हैं। तो इन कोर्सेज के मैंने अभी फ्रेश बैचेज स्टार्ट किए हैं बैंक PO के लिए और बैंक clerk के लिए। इनको यदि आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसके लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, वहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। और जैसे ही आप पेमेंट करेंगे 10 मिनट के अंदर मैं अपनी वेबसाइट पर आपका कोर्स एक्टिवेट करूँगा, आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड भेजूंगा और वहाँ से लॉगिन करके आप इन कोर्सेज़ को एक साल तक पूरा सपोर्ट आपको हमसे मिलेगा और निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी यदि आप उसको फॉलो करते हैं सीरियसली। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.